आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से जो mongodb के अंदर हमने डेटा इंसर्ट करा है उसको किस तरीके से रीड कर सकते हैं, वो कौन सी कमांड है जो मेरी हेल्प करेंगी उस डेटा को रीड करने के लिए। आज की इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यार अभी तक आप लोगों ने node J S, express J S और मैंने mongodb पे भी यहाँ पे काफ़ी वीडियो अपलोड करे हैं, तो नहीं चेकआउट करे ना अगर आप लोगों ने तो करना यार, इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली रीड वाला वीडियो देख रहे हो, आपको इंसर्ट का पता ही नहीं है ना, तो वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। स्टेप बाय स्टेप हम लोग यहाँ पे लेके चल रहे हैं बिल्कुल स्क्रैच से। बढ़िया, अब बिना टाइम इसके यहाँ पे करते क्या, mongodb को रन करते हैं। तो मैं यहाँ पे विंडो प्लस आर टाइप करूँगा, सी एम डी ओपन है देखो यहाँ पे, और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। मैं यहाँ पे सी एल एस टाइप करूँगा, मतलब क्लीन स्क्रीन, और मैं यहाँ पे mongo टाइप करूँगा। सो यार आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो, यहाँ पे mongo रन हो चुका है, बढ़िया। और ये चीज़ किस तरीके से हुई हम लोगों ने बात करी है इंस्टॉलेशन वाले वीडियो के अंदर, ज़रूर जाके देख लेना अगर नहीं देखा है तो। अब मैं करूँगा क्या, सब कुछ क्लीन करूँगा और मैं देखूँगा कि अभी इसके अंदर कितने डेटाबेस अवेलेबल हैं। मैं लिखूँगा show D B S enterprise करा तो आप लोग क्लियर देख सकते हो हमने एक सी डब्ल्यू ए डी बी नाम से डेटाबेस बनाया था, बनाया था ना हमने। अब इसके अंदर स्विच करना चाहते हैं हम लोग, तो हम लोग लिखेंगे use C W A D B, बढ़िया। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो switch to D B C W A D B database, ठीक है, बढ़िया यार। और ये यूज कीवर्ड करा क्या, इसके अंदर स्विच कर देगा। अगर ये डेटाबेस है इसके अंदर तो, तो स्विच कर देगा, अगर नहीं है तो बना के दे देगा हमको, इतना ही तो करता है, बढ़िया है। मैं देखूंगा कि इस सी डब्ल्यू ए डी बी के अंदर कितने डेटाबेस, कितने कलेक्शंस अभी अवेलेबल हैं। मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ। मैं अगर यहाँ पे डी बी टाइप करता हूँ ना, तो इसने क्या रिजल्ट देना है, इसने वो रिजल्ट देना है जो एक्टिवेट मेरा डेटाबेस है, ठीक है। जो मेरा एक्टिवेट डेटाबेस, अभी एक्टिव डेटाबेस कौन सा है यार, मेरा सी डब्ल्यू ए डी बी, आप लोग क्लियर देख सकते हो। पहले यहाँ पे टेस्ट आ रहा था, अभी ये आ रहा है, ठीक है, बढ़िया। सी एल एस करेंगे, ठीक है। और इसके अंदर हम लोग करेंगे क्या, इसके अंदर हम लोग ऐसा करेंगे, इसके अंदर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सिंपल शो, शो एंड लिखेंगे सिंपल, ओके, मैं यहाँ पे लिखूंगा कलेक्शंस एंटरप्राइज करूँगा तो देखो इसने एक स्टूडेंट मेरे सामने यहाँ पे दिखा दिया। मतलब ये है कि इस डेटाबेस के अंदर अभी एक कलेक्शन अवेलेबल है स्टूडेंट नामक, ठीक है। आप लोग और भी कलेक्शन बना सकते हो, बात करिए हम लोगों ने, देख लेना वो वीडियो, इंसर्ट वाला वीडियो है वो, ठीक है। अब करेंगे क्या, हम लोग देखेंगे अगर मुझे इस स्टूडेंट के अंदर जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जितना भी रिकॉर्ड मैंने अभी इंसर्ट करा है वो सारा मुझे रीड करना है एक ही बार में। तो आपको करना क्या पता है, आपको लिखना डी बी डॉट स्टूडेंट, मतलब उस कलेक्शन का नाम स्टूडेंट डॉट फाइंड, ये चीज़ें मैंने बताई थी ना आपको। आपको यहाँ पे लिखना सिंपल, क्या लिखना आपको, आपको लिखना सिंपल फाइंड और इस तरीके से इंटरप्रेस कर दो। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो जो भी हमने डेटाबेस के अंदर अभी इंसर्ट करा था सब कुछ, जैसे आईडी, आईडी तो ऑटोमेटिकली मुझे दिखाई देती है, मतलब बनी जाती है, तो प्राइमरी की के तौर पे आप लोग मान सकते हो इसको।
और जैसे name Ankit, age twenty two, status true, आप लोग देख सकते हो यार यहाँ पे हमने काफ़ी सारा डेटा यहाँ पे इंसर्ट कर रखा था। अब मान लो कि आप लोग की क्वेरी ये आई, आप लोग कोई भी ऐसा टास्क कर रहे हो जिसमें आपको चाहिए कि यार मुझे तो देखो, मुझे तो इस सचिन का, हितेश का, किसी का भी डेटा चाहिए। मान लो मुझे यहाँ पे इस हितेश का डेटा चाहिए, तो मुझे सारा डेटा नहीं चाहिए एक बार में, मुझे ओनली हितेश का डेटा से मतलब है और अभी के लिए मुझे यही चाहिए। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ऐसे कर सकता हूँ सब कुछ क्लीन करके। ये कमांड तो आपको चलानी है, ये command D B dot student dot find तो आपको चलानी ही चलानी है। इसके अंदर आप लोग आके क्वेरी पास कर दो, इसमें एक क्वेरी होगा, एक प्रोजेक्शन होगा। प्रोजेक्शन अभी थोड़ी देर में बात करेंगे, लेकिन आप लोग सबसे पहले एटलीस्ट क्वेरी सीखो। देखो क्वेरी मुझे क्या लिखनी है, मुझे सिंपल कुछ नहीं करना, मैं ऐसा चाहता हूँ डी बी डॉट स्टूडेंट मतलब इस स्टूडेंट कलेक्शन के अंदर अगर फाइंड मतलब अगर मिलता है क्या नेम, और इस तरीके से यहाँ पे लिखना है हितेश, मतलब उसको जिसको आप लोग चाहते हो हितेश, इस तरीके से, और इंटरप्रेस करो तो आप लोग के सामने ओनली क्या दिखेगा, वो डॉक्यूमेंट दिखेगा जिससे ये मैच हुआ। यहाँ पे देखो नेम हितेश है तो इस ये डॉक्यूमेंट आपके सामने दिखाई दे रहा है। सही है, इतना क्लियर है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। बढ़िया। अब आप लोग की क्वेरी आएगी नहीं यार मुझे तो ओनली एज से मतलब है, मुझे तो ओनली एज से मतलब है, हितेश की जो एज है वो क्या है, मतलब कोई भी ऐसा टास्क कर रहे हो जिसमें आपको हितेश की एज से मतलब है, ठीक है, और आपको कुछ नहीं चाहिए, तो आप लोग क्या कर सकते हो वो चीज़ बताते हैं आपको क्या कर सकते हो। आपको ये क्वेरी तो लिखनी ही लिखनी है, नेम हितेश, ठीक है, मतलब हितेश के अंदर हम लोग करेंगे क्या, एक प्रोजेक्शन सेट कर देंगे। हम लोग यहाँ पे इस तरीके से कर देंगे, कुछ इस तरीके से, और इसके अंदर लिख देंगे कि जो एज और वन, अब ये एज वन मैंने क्यों लिखा है, एज तो चलो मैंने लिखा है, लेकिन मैंने वन क्यों लिखा है, वन का मतलब ये है कि इस एज को दिखा दो, बाकी को नहीं दिखाना है। अगर मैं यहाँ पे जीरो करता, अगर मैं यहाँ पे जीरो करता तो एज मैंने जीरो कराना, इसका मतलब ये है कि एज को मत दिखाओ और बाकी सबको दिखा दो। इंटरप्रेस करके आपको दिखाता हूँ मैं, तो आप लोग यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आईडी और यहाँ पे नेम, बस इसमें आईडी और नेम और एज ही तो थे, और एज यहाँ पे दिखा नहीं क्योंकि एज हमने जीरो यहाँ पे करा है और बाकी के सब मुझे यहाँ पे दिख चुके हैं, ठीक है। इतना सभी को क्लियर होना चाहिए, मतलब अगर मैंने जीरो करा तो वो चीज़ नहीं दिखेगी, ठीक है, बाकी के सारे दिखेंगे। अगर मैंने यहाँ पे वन करता, अगर मैं यहाँ पे वन करता तो वो चीज़ दिखती, बाकी की सारी चीज़ नहीं दिखती, ठीक है। मैं आपको करके दिखाता हूँ, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा यहाँ पे आपको अलग टाइप से लगेगा कि ये ये क्या हो गया। जैसे मैं यहाँ पे एज वन टाइप करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मुझे नेम तो नहीं दिखाई दे रहा, मुझे यहाँ पे नेम हितेश तो नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन मुझे यहाँ पे एज ट्वेंटी वन जो मुझे चाहिए थी, बढ़िया, ये तो मुझे चाहिए थी, लेकिन इसी के साथ साथ मुझे एक आईडी भी दिखाई दे रही है। अब इस आईडी को मैं किस तरीके से हटा सकता हूँ, मैंने अभी आपको बताया कि जो चीज़ आपको नहीं दिखानी है उसको जीरो कर दो, तो इसमें दिखाई दे रही है ना, तो आपको बताता हूँ उसको किस तरीके से आप लोग हाइड कर सकते हो। आप लोग यहाँ पे इस तरीके से दे के कोमा यहाँ पे लिख सकते हो अंडरस्कोर I D और आप लोग यहाँ पे जीरो सेट कर सकते हो। यहाँ पे क्या सेट कर सकते हो आप लोग, जीरो मतलब I D zero, मतलब I D को मत दिखाओ यार, और एज वन है तो मतलब एज को दिखाओ। इंटरप्रेस करो, ये आप लोग क्लियर देख सकते हो एज ट्वेंटी वन। सिंपल, मुझे अभी क्या मिल रही है, मुझे यहाँ पे ओनली एज मिल रही है। मतलब हमने करा क्या, एक डॉक्यूमेंट लिए, एक पहले तो एक डॉक्यूमेंट फाइंड करा, उस एक डॉक्यूमेंट के अंदर भी हमको एक चीज़ फाइंड करनी है, तो हम लोग कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। और ये जो कमांड मैं अभी आपको बता रहा हूँ ना, इनको आप लोग नोटबुक के अंदर नोट कर लो यार, सिंपल सी बात है, नोटबुक के अंदर नोट कर लो। अगर आप लोग की क्वेरी ये रहती है कि मुझे तो एक कंप्लीट पीडीएफ बना के दे दो तो मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको, don't worry. आप लोग मुझे बोल देना डिस्क्रिप्शन के अंदर, सॉरी कमेंट के अंदर बोल देना, आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर वो चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। तो वो चीज़ें तो आपको मिल ही जाएगी, आप लोग अगर आपकी क्वेरी रहती है तो वो भी कर देंगे, लेकिन थोड़ी और यहाँ पे बात कर लेते हैं। ओके, मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपल D B dot student. एक बार के लिए मैं सब सारा डेटा यहाँ पे क्या करता हूँ, देखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सिंपल लिखूंगा फाइंड इस तरीके से और इंटरप्रेस करूँगा तो सारा डेटा मुझे मिल रहा है। अब अगर मुझे वो डेटा चाहिए जिसका स्टेटस ट्रू है, मुझे वो डेटा चाहिए जिसका स्टेटस ट्रू है, ठीक है, या फिर ऐसा समझ सकते हो कि मुझे इस अंकित वाला डेटा चाहिए लेकिन मुझे स्टेटस ट्रू के जरिए से इसको सेट कर, सेलेक्ट करना है। लेकिन चलो एक सिंपल से यहाँ पे ज़्यादा चीज़ों को कॉम्प्लिकेट नहीं बनाते हैं, सिंपल एक अच्छे तरीके से इसको डिफाइन करते हैं। देखो मुझे अगर स्टेटस ट्रू वाला डेटा चाहिए तो मुझे दो मिलेंगे इसमें, क्योंकि स्टेटस ट्रू एक तो इसमें है और एक ऊपर वाले में है। इसमें है क्या, इसमें है क्या, नहीं है यार, इसमें इसमें नहीं है। तो वो चीज़ भी हम लोग कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं किस तरीके से कर सकते हो। देखो आपको लिखना क्या है, आपको वही चीज़ लिखनी है, db dot student dot find, इस तरीके से आपको वही चीज़ लिखनी है। और इसके अंदर आपको सबसे पहले मान लो स्टेटस ट्रू सेट हमको वो करना है ना, फाइंड करना है, इंटरप्रेस करो, आपको दो यहाँ पे डॉक्यूमेंट दिखाई देंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दो आपको डॉक्यूमेंट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब मान लो कि मुझे क्या करना है, मुझे इस सॉरी मुझे यहाँ पे इस रोहन को क्या करना है, फाइंड करना है, मुझे इस रोहन को फाइंड करना है, तो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, मुझे बताओ मैं किस तरीके से कर सकता हूँ। तो मुझे दो मिल रहे हैं, स्टेटस ट्रू मैंने यहाँ पे रखा जिसके अंदर दो चीज़ें हैं, ए स्टेटस ट्रू ये भी है और ये भी है, मतलब ये और ये, ये दोनों मुझे मिले। अब इसमें से भी मुझे यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट चाहिए, तो वो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, मैं बताता हूँ किस तरीके से कर सकते हो। देखो आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पे सिंपल लिखना ऐसे है कि यार देखो सिंपल सी बात है, अगर आपको चाहिए तो आप लोग इसको हटाओ, ये नहीं करना है। आपको यहाँ पे इस तरीके से डॉट स्किप एक मेथड होता है, इसको फंक्शन भी बोल सकते हो, स्किप वन आप लोग कर सकते हो। स्किप वन क्या करेगा, स्किप वन जो पहले वाला है ना ये, इसको बेसिकली आपको स्किप करके ये जो दूसरा इसको दिखा देगा, तो आपको रोहन मिल जाएगा ना सिंपल। मैं आपको दिखाता हूँ, इंटरप्रेस करता हूँ मैं, आप देखो तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है, यहाँ पे मुझे रोहन मिल चुका है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मतलब रोहन वाला डेटा मुझे मिल चुका है।
और अब मैं बड़े आराम से इसकी एज जो भी मुझे गेट करना है वो मैं बड़े आराम से गेट कर सकता हूँ, मैंने आपको कमांड बता ही दिया है, ठीक है। अब मान लो कि मुझे करना क्या है, मुझे करना ये है कि मुझे इस पहले वाले को रीड करना है, मुझे इस रो वन को रीड नहीं करना है, तो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ? ये तो मैंने बताया कि भी दूसरे को किस तरीके से आप लोग कर सकते हो, लेकिन पहले को किस तरीके से करोगे आप लोग, मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से करोगे। आप लोग ऐसे कर सकते हो, क्लीन कर सकते हो, ठीक है। आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो इसको इस तरीके से करके, आप लोग ये जो फाइंड है ना, ये फाइंड यहाँ पे आप लोग वन लिख सकते हो और ओ एन ई आपको इस तरीके से कैपिटल में लिखना है। ओ आपको कैपिटल मतलब बड़े अक्षर में और ओ एन ई आपको लिख देना है। सिंपल इंटरप्रेस करो, ये देख सकते हो यार, जो पहला था, जो पहला था वो मुझे यहाँ पे मिल चुका है, मिल चुका है ना। एक तरीका और भी है इसका, आप लोग अगर, अ, ये स्टेट, अ, ये जो फाइंड वन है ये नहीं लिखते हो, मान लो कि ये जो फाइंड वन है ये आपने नहीं लिखा, मान लो मैं इसको एक बार हटा के आपको क्लियर थोड़ा सा अच्छे तरीके से दिखाता हूँ। मान लो कि मैंने फाइंड वन नहीं रखा और ज़रूरी भी नहीं है रखें हम लोग इसको, मैं यहाँ पे फाइंड को हटा देता हूँ, फाइंड वन को यहाँ पे हटा देता हूँ, सॉरी फाइंड को तो रखना ही है। और मैं यहाँ पे लिखूँगा डॉट लिमिट वन, यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा डॉट लिमिट, और इस तरीके से मैं क्या करूँगा यहाँ पे, यहाँ पे इस तरीके से इसके अंदर पास कर दूंगा वन, इंटरप्रेस करूँगा। आप लोग यहाँ पे फिर भी देख सकते हो मुझे यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा लिमिट वन। मतलब लिमिट वन क्या है, जो पहला है वो दिखाओ, बाकी के नहीं दिखाने हैं। इस तरीके से भी आप लोग कर सकते हो। तो I hope guys ये जो आपको क्वेरी जो थी रीड इस तरीके से करते हैं mongodb के अंदर, जो आपको मैंने कमांड बता दी है, इसमें किसी को अभी डाउट नहीं होना चाहिए। और आप लोग मुझे बता देना अगर ये आपको कमांड चाहिए तो रीड वाली दे देंगे यार, don't worry, सारी कमांड दे देंगे आपको, रीड वाली क्या है सारी दे देंगे कोर्स के एंड में, ठीक है। सो यार अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video.